Uttarakhand के Jim Corbett नेशनल पार्क में बाघों की संख्या का संतुलन बनाने के लिए एक प्रोग्राम चलाया गया था और उसके अंतर्गत राजाजी नेशनल पार्क में पाँच बाघ लाए जाने थे, जिनमें से चार इस वक्त राजाजी नेशनल पार्क में पहुँच चुके हैं और काफ़ी स्वस्थ हैं
क्या आप अभी भी माता पिता बनने का सपना देख रहे हैं? अपोलो फर्टिलिटी के साथ अपने माता पिता बनने का सपना पूरा करें। मुफ्त परामर्श के लिए double nine five three nine seven five six double one पर कॉल करें।
और इनका विचरण लगातार देखा जा रहा है। इसी प्रकार के प्रोजेक्ट और भी चलाए जाने हैं। इसको लेकर के हमारे साथ बात करने के लिए राजाजी नेशनल पार्क के डायरेक्टर राहुल हैं, उनसे जानेंगे कि जो चारों बाघ यहाँ पर आए हैं वो अभी किस स्थिति में हैं और इस प्रकार के जो कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं उससे आने वाले समय में क्या फ़ायदा होगा। सर, अभी आपके पास चार बाघ कॉर्बेट नेशनल पार्क से आ चुके हैं, तो इससे क्या आपको लगता है कि जो इस प्रकार के कार्यक्रम चलाए जा रहे हैं उससे वाइल्ड लाइफ को कितना फ़ायदा होगा?
जो राजाजी टाइगर रिजर्व का एरिया है वो लगभग दो हिस्सों में बटा हुआ है, ईस्टर्न राजाजी और वेस्टर्न राजाजी। ईस्टर्न राजाजी में जहाँ पर लगभग 50 बाघ हैं, जबकि एरिया वहाँ पे कम है, और वेस्टर्न राजाजी जहाँ पर एरिया ज़्यादा है परंतु वहाँ पर बाघ नहीं है। अभी पिछले कुछ समय में एन टी सी ए द्वारा जो अप्रूव्ड प्लान है जिसमें पाँच टाइगर्स जो हैं वो वहाँ पर ट्रांसलोकेट किए जाने हैं, उसके अंतर्गत चार टाइगर्स को ट्रांसलोकेट किया गया है। जो हैबिटेट के हिसाब से या प्रे बेस के हिसाब से देखा जाए तो वेस्टर्न राजाजी और ईस्टर्न राजाजी में बहुत अंतर नहीं है। इनफैक्ट वेस्टर्न राजाजी में जो डब्ल्यू आई की स्टडी है वहाँ पर प्रे बेस जो बायोमास है वो कहीं ज़्यादा है ईस्टर्न राजाजी से। तो इसको ध्यान में रखते हुए जो टाइगर कंजर्वेशन प्लान प्रपोज्ड है राजाजी टाइगर रिजर्व का, उसमें या तो ईस्टर्न राजाजी से या फिर राजाजी नेशनल पार्क के बफर एरिया से या फिर कॉर्बेट टाइगर रिजर्व के बफर एरिया से टाइगर्स को लाकर यहाँ पर ट्रांसलोकेट करने की ट्रांसलोकेट करने का प्रस्ताव रखा गया है। तो इसमें जैसे ही एन टी सी से अप्रूवल होगा और चीफ वाइल्ड वार्डन के इसमें अनुमति या निर्देश प्राप्त होंगे, उसके अनुसार इसमें कार्रवाई की जाएगी और एक ऐसा नंबर टाइगर टाइगर रिजर्व के वेस्टर्न पार्ट में ट्रांसलोकेट करने की कोशिश की जाएगी ताकि वहाँ पर एक सस्टेनेबल नंबर्स किया जा सके।
सर, इस प्रकार की जो योजनाएँ हैं इनसे वाइल्ड लाइफ को तो फ़ायदा होगा ही, साथ ही जिस तरह से माननीय मुख्यमंत्री जी का कहना है कि हम पर्यटन गतिविधियों को बढ़ाना चाहते हैं, तो राजाजी नेशनल पार्क में इस प्रकार की योजनाओं से पर्यटन गतिविधियों को कितना फ़ायदा होने वाला है?
देखिए, राजाजी नेशनल पार्क और हमारे जो दूसरा टाइगर रिजर्व है कॉर्बेट नेशनल पार्क या टाइगर रिजर्व, उसमें पर्यटन का जो लेवल है उसमें काफ़ी डिफरेंस है। तो जिस तरह से कॉर्बेट में अलग अलग स्टेक होल्डर्स, जितने भी टूरिज्म से रिलेटेड स्टेक होल्डर्स हैं, उनके साथ एक सतत प्रक्रिया के अनुसार उनके साथ डिस्कस करते हुए टूरिज्म को बढ़ाया गया है। एक लंबे टाइम फ्रेम में ये कार्रवाई की गई है, तो उसी तरह की कार्रवाई, उसी तरह की चीज़ें जो है राजाजी टाइगर रिजर्व में भी की जा सकती है, क्योंकि जो ईस्टर्न राजाजी टाइगर रिजर्व है उसमें टाइगर डेंसिटी जो है वो ऑलमोस्ट सेम है और जो हैबिटेट है वो वो तो सेम है, तराई आर्क लैंडस्केप का हैबिटेट है। तो टूरिज़्म की गतिविधि जो है इस एरिया में भी एक अच्छे लेवल पे की जा सकती है। उसके लिए सभी स्टेक होल्डर्स के साथ बैठ के एक लंबे समय तक एक सस्टेनेबल एफर्ट करने की आवश्यकता है।
चलिए, राजाजी नेशनल पार्क में जो चार बाघ आए हैं उसके अलावा और भी बाघ आने हैं। इससे एक बात तो तय है कि वाइल्ड लाइफ के फ़ायदा होने के साथ साथ टूरिज़्म को एक बड़ा फ़ायदा होने वाला है, क्योंकि Jim Corbett नेशनल पार्क एक बड़ा केंद्र है टूरिज़्म का। वैसे ही राजाजी नेशनल पार्क को भी बनाया जाता है, बनाया जा सकता है। इसके लिए खुद मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी और पर्यटन मंत्री, वन मंत्री लगातार प्रयास कर रहे हैं। इस योजना के धरातल पर उतरने के बाद एक बात तो तय है कि राजाजी नेशनल पार्क में भी पर्यटन गतिविधियां तेज़ी से बढ़ने वाली हैं।
ABP Ganga, खबर आपकी, जुबान आपकी।